दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि बॉलिवुट के बासा शारुख खान के बेटे आरन खान को बीते दिनों NCV ने ड्रक्स मामले में की गई एक छापे मारे के बाद हिराशत में ले लिया है जहां अब आरन खान एक दिन की NCV रिमांड में हैं दरसल NCV के एक अधिकारी के मता साबिक आरन गोवा क्रोस के लगजरी जाज पर चल रही रेक पार्टी के अलोगों के सामिल थे लेकिन दोस्तों एक और वहां सारुख खान के बेटे आरन खान ड्रक्स लेने के चलते सूर्क्यों में बने हुए हैं वहीं ये मीडिया में अपनी खुबसूरत गल्फेंड के वन एंड ओनली सुंदर गल्फेंड से रूबरू होना चाहते हैं तो वीडियो को लाज तक देखें अपर उससे पहले हमारी इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें शारू खान के बेटे आरन खान का जन्म 13 नवंबर 1997 को मुंबई में हुआ था और यहीं से इन्हों ने अपनी स्टेडी कम्प्लीट की है बात करी इनके अक्टिंग करियर के बारे में तो हम आपको बता दें शारू खान के बेटे आरन खान भी एक चाहिल्ड आर्टिस्ट हैं जहां इन्होंने अपने डैडी की फिल्म कभी कुजी कभी गब में राहूल यस्रा एचंद्र और चायल्डूड वाला क्याप्टर प्ले किया था और अपने इस किरदार की वज़ा से यह बच्पन से ही लोगों के बीच में काफी फेमस और बड़े होने के बाद अब य इसलिफ एक लड़की को दिल और जान से चाते हैं जिनका नाम किसी को भी नहीं पता है इनकी रियल गल्फरेंड की बताने से पहले हैं इनकी रूमर गल्फरेंड के बारे में आपको बता देते हैं जी हां आयलन खान का नाम अमिताब बच्चें की नतनी नव्या के साथ तो कुछ समय पहले ही इनकी तस्वीर वाइरल हुई थी जिससे आयरन खान किसी मिस्ट गल के साथ डांस करते हुए नजर आये थे वैसे खबरे हैं कि इन दिनों आयरन एक बिदेसी लड़की को डेट कर रहे हैं जो दिखने में बला की खुपसूरत और उनका दूज से भी रंग मकमले बाल और फिट बॉड़ी किसी को भी अपना दिवाना बना दें इसलिए सारुख खान के बेटे इस विदेसी हसीना पर अपना दिल हार बैटे हैं इनकी विदेसी गल्फरेंट जितनी क्यूट है उतनी ही सुन्दर भी है जो किसी भी हॉलिवूड और के जरूर बताएं साथ ही बड़े पर्दे से जुड़ी ऐसी और भी मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें